कि एट नम्मर देखिए यहां पर दिया है operation है और पर रियल नम्मर पर डिफाइंड डिफाइंड बाइं ए ओपरेशन बी इक्वाल टू में ए पलस बी माइनस सेवन फॉर आल ए बी बिलॉंग्स टू क्यूं ठीक है चलिए अब इसके बाद देखते हैं हमें क्या दिखाना है कॉम्यूटेटिव की बात करेंगे तो हमें दिखाना होगा कि ए ओपरेशन भी इक्वल होना चाहिए बी ऑपरेशन है कि फॉर आल एबी बिलॉंग्स टू रियल नंबर यहां रियल नंबर होगा सॉरी गंती से मैंने क्यूं कर दिया था चलिए देखते हैं इसका लिए से एफिवन को सब्टेंग कर लेना है एफिफ्फाव हो जाएगा वह बेलाग्स यह जो रियल नंबर जो होता है ना जी नमबर का सम आपका कम्यूटेटिव लौ को फॉलो करते हैं तो यह प्लस बी प्लस एक यह प्लस चीवल हो जाएगा इस फार आल ये बी लंस टुर 6 7 में ही पढ़ है तो हम लोगी से a प्लस b भी लिख सकते हैं तो यह दोनों सेम ही नहीं नहीं हो गया a plus b minus 7 तो देख सकते हैं therefore a operation b equal हो जा रहा है b operation a के for all a b belongs to r तो हम लिख सकते हैं कि hence and operation operation जह हमारा operation इस कॉम्मूटेटिव कॉम्मूटेटीव हो जाएगा चलिए हम लोग के लिख सकते हैं आप देखते हैं सो सीएटीब के लिए तो फौर एसो सी तो associative के लिए देखिए तो associative के लिए हमें दिखाना हो गए यहाँ पर कि a operation b operation c equal होना चाहिए a operation b operation c for all a b c belongs to r ठीक है चलिए तो अब हम लोग क्या करते हैं इसका lhs लेते हैं lhs में है आपका a operation b operation c तो पहरे a और b का operation क्या होगा तो दोनों के सम में से 7 को subject कर लेना है ठीक है फिर operation है c अब इन दोनों के सम में से 7 को subject कर लेना है a plus b minus 7 plus c minus 7 यानि कि आ जागा यहां से a plus b plus c और minus का 14 चलिए अब हम लोग rhs इसका लेते हैं तो rhs में है आपका a operation b operation c तो पहले हम लोग b और c का operation करेंगे तो दोनों के सम में से 7 को subject कर लेंगे अब इनका भी सम में से इन दोनों के सम में से 7 को subject कर लेंगे ठीक है तो दोनों को add कर दी और 7 subject कर दी तो यहां भी वहीं आ जागा a plus b plus c और minus का 14 तो दोनों सेम आ गया ना यहां लिख सकते हैं कि a operation b operation c equal है a operation b operation c for all a b c belongs to r यहां पर लिख सकते हैं hence operation hence operation जो हमारे पास operation है is associative यह आपका associative हो जाएगा associative on real number पर associative है चलिए